नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने favourite YouTube channel three little tutor में। दोस्तों, हमारे चैनल पर आपको kendriya vidyalaya Admission से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारियां टाइम टू टाइम दी जाती हैं। दोस्तों, केंद्रीय विद्यालय में class 1 के admission के लिए जो फर्स्ट प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट और waiting list थी, वो सभी केंद्रीय विद्यालयों ने अपनी अपनी वेबसाइट पर 23 जून 2021 को पब्लिश किया। उसके बाद से admission का प्रोसेस स्टार्ट हो गया। 24 जून से सभी केंद्रीय विद्यालयों में admission का प्रोसेस स्टार्ट है। तो दोस्तों, बहुत से ऐसे पेरेंट्स जिनके बच्चों का फाइनल सिलेक्शन लिस्ट में नाम आ गया था, उन्होंने केंद्रीय विद्यालय को विजिट किया और अपने बच्चों का सक्सेसफुल admission कराएं। लेकिन कुछ कमेंट ऐसे आए हैं जिन्हें देखकर हमें बहुत ही ज़्यादा दुख है। दोस्तों, वो कमेंट इस तरह के हैं कि सर, हमारे बच्चे का फाइनल सिलेक्शन लिस्ट में नाम आ गया था, लेकिन हमने सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी गलत चूज़ कर लिया था, जिसकी वजह से admission में प्रॉब्लम आ रही है या फिर admission नहीं हो पा रहा है। कुछ लोगों ने कमेंट किया है कि हम अपना एप्लीकेशन सबमिशन कोड खो दिए हैं तो अब वो कैसे मिलेगा। कुछ लोगों का कमेंट है कि हमें लॉगिन कोड नहीं पता, तो ऐसे में हम अपने बच्चे का जो फाइनल प्रिंट है वो कैसे निकालें, वो admission के टाइम पर लग रहा है। तो दोस्तों, इन सब कमेंट्स को देखकर हमें बहुत ही ज़्यादा दुख होता है। दोस्तों, हम अपने चैनल पर कोशिश करते हैं कि आपको सभी वो संभव जानकारी दें जो आपके बच्चे के admission के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। तो दोस्तों, इसके लिए हम, आ, जो केंद्रीय विद्यालय की गाइडलाइन है और भी जितने भी रिसोर्सेज हैं जहां से कुछ भी जानकारी हमें मिलती है और हम अपने कुछ एक्सपीरियंस के बेसिस पर और बहुत ही मेहनत करके दोस्तों हम ऐसी जानकारियाँ इकट्ठा करते हैं। तमाम केंद्रीय विद्यालय की वेबसाइट को देखकर, admission वाली वेबसाइट, अलग-अलग केंद्रीय विद्यालयों की वेबसाइट पर जाकर हम ऐसी ऐसी जानकारियाँ इकट्ठा करते हैं जिससे आपके बच्चे का जो admission है वो बिल्कुल ही स्मूथली हो जाए, कोई भी दिक्कत ना हो। लेकिन जब इस तरह के कमेंट्स आते हैं कि सर प्रायोरिटी कैटेगरी गलत चूज़ करने से हमारे बच्चे का नहीं admission नहीं हो पा रहा है, तो दोस्तों थोड़ा सा दुख होता है और दुख होने वाली बात है भी। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर जाकर देखेंगे तो आपको कोई भी ऐसा वीडियो नहीं मिलेगा, कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं मिलेगा जिस पर हमने वीडियो ना बनाया हो admission से रिलेटेड। हमने यहाँ तक कि फ़ीस कैसे जमा करें, केंद्रीय विद्यालय में admission के बाद कौन-कौन सी किताबें, कौन-कौन से ड्रेस लगते हैं, इन सब तक के बारे में हमने जानकारी दी। बहुत से चैनल ऐसे हैं जो सिर्फ ये बताते हैं कि फॉर्म आ गया है, फॉर्म की लास्ट डेट ये है, डॉक्यूमेंट्स ये लगेंगे, बस इतना बता के फिर उनका काम ख़त्म हो जाता है। लेकिन दोस्तों, क्योंकि हम डेडिकेटेड हैं, हमें हमारा एक परिवार है, ये ThreeLittleTutor हमारा एक परिवार है, आप सब इस परिवार के हिस्सा हैं, आप सब इस परिवार के सदस्य हैं। इस ThreeLittleTutor परिवार के हर एक सब्सक्राइबर, हर एक व्यूअर हमारा एक परिवार है और हम चाहते हैं कि हमारे बच्चों का सक्सेसफुल admission हो। दोस्तों, वीडियो का वॉच टाइम, व्यू, सब्सक्राइबर, ये सब तो अलग बात है, लेकिन दोस्तों हमारा जो मोटिव है वो ये है कि बच्चों का सक्सेसफुल admission हो जाए। इसीलिए हम दोस्तों अलग-अलग तरीके की जानकारी आपको देते हैं। जैसे कि बहुत से इसके पहले वाले वीडियोज़ में बहुत से पेरेंट्स ने, अ, रिक्वेस्ट की थी कि सर admission के चांसेस बताइए, हमारे waiting list इतने हैं इतने हैं। तो दोस्तों हमने उस पर बहुत सारी मेहनत करके अलग-अलग जगह से डेटा डेटा उठा के प्रीवियस ईयर का बहुत सारा ऐसा सब कुछ उठा के हमने उस पर एक एनालाइज़ किया, एक रिजल्ट दिया कि अगर आपके बच्चे की इतनी इतनी waiting list है तो आपके बच्चे के चांसेस ज़्यादा हैं। हमने आपसे रिक्वेस्ट भी किया है कि दोस्तों अगर आपके बच्चे की waiting list कम है तो आप Second list भी ज़रूर देखिएगा। Second list आपको देखना कैसे है इसके बारे में भी हमने आपको जानकारी दी। तो दोस्तों कुल मिला के हम डेडिकेटेड हैं कि आपके बच्चे का अच्छे से अच्छे स्कूल में admission हो, अच्छे से अच्छे। यहाँ पर kendriya vidyalaya की बात नहीं है, हम स्कूल admission से रिलेटेड बहुत सारी जानकारी देते हैं। जैसे कि अभी इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको ये पॉसिबिलिटी बताई कि जिन बच्चों का नहीं हो पा रहा है admission kendriya vidyalaya में, waiting list बहुत ज़्यादा है, तो उनके लिए पॉसिबल ऑप्शंस क्या हैं। लेकिन दोस्तों मुझे ऐसा लगता है मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से कि आप लोग वीडियोस को स्किप करते हैं, वीडियोस को पूरा नहीं देखते हैं। दोस्तों ये कोई कॉमेडी वीडियो नहीं है, इंटरटेनिंग वीडियो नहीं है कि आप थोड़ी देर देखें फिर आपको अच्छा नहीं लगा, आपने स्किप कर दिया, आप आगे चले गए हों। दोस्तों ये इंफॉर्मेशनल वीडियोस रहती हैं। थोड़ा सा शुरू में आपको लग सकता है कि ये जो बता रहा है ये हमें पता है, हमें ये हमारे लिए जानकारी यूज़फुल नहीं है, लेकिन हो सकता है कि उसी वीडियो में आगे थोड़ा सा और वीडियो चलने पर कुछ ऐसी जानकारी हो जो आपके बच्चे के admission के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। जैसे कि हमने लाइव डेमो दे के दिखाया था फॉर्म भरने का, तो दोस्तों हमने उसमें क्या-क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं वो सारा आपको डेमो दे के दिखाया था। सिंपली एक बच्चे का फॉर्म भर के नहीं दिखाया था, उसमें हमने ये भी बताया था कि अगर आप सिंगल गर्ल चाइल्ड कैटेगरी में फॉर्म भरना चाहते हैं तो आपको ये करना होगा, अगर आप सिंगल गर्ल चाइल्ड में ट्विन गर्ल्स का फॉर्म भर रहे हैं तो आपको ये स्टेप्स लेने होते हैं, आरटी में अगर भर रहे हैं तो ये स्टेप लेने होते हैं। सारा डेमो हमने आपको फिल करके दिखाया था। लेकिन दोस्तों हो सकता है कि आपने वीडियो को स्किप किया हो या फिर वीडियो पूरा ना देखा हो, या हो सकता है कि आपने हमारे कुछ ही वीडियोज़ देखे हों, तो दोस्तों इसकी वजह से ये दिक्कत हो गई हो। तो दोस्तों जो सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी होती है बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है kendriya vidyalaya में admission के लिए। सारा जो बेस होता है kendriya vidyalaya में admission का वो सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी के बेसिस पर ही होता है। अगर आप आरटी या सिंगल गर्ल चाइल्ड या फिर डिफरेंटली एबल कैटेगरी में फॉर्म नहीं भर रहे हैं तो तो दोस्तों जो सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी होती है बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, इसलिए हमने लाइव डेमो में भी ये दिखाया था आपको कि कैसे आपको सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी चूज़ करनी है। हमने सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी पर भी लगभग चार से पाँच वीडियोज़ डाले हैं कि ये सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी होती क्या है, इस किस प्रायोरिटी कैटेगरी में कितने admission के चांसेस होते हैं, कैसे आपको सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। इसके बावजूद भी अगर आपसे सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी भरने में गलती हो जा रही है तो दोस्तों फिर हम क्या कहें, हमारे पास कुछ वर्ड्स ही नहीं है, बस बच्चों का लॉस हो जाता है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि अगर आपके बच्चे का सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी गलत हो गया है तो तो देखिए मान के चलिए अगर आप सर्विस कैटेगरी फाइव में आते हैं, ठीक, आपने कैटेगरी फाइव, आपकी जो एक्चुअल कैटेगरी है वो फाइव है, लेकिन आपने कैटेगरी वन सेलेक्ट कर लिया है।
तो अब आपके बच्चे का admission नहीं हो पाएगा। हालांकि आप प्रयास कर सकते हैं, आप kendriya vidyalaya से इस बारे में बात कर सकते हैं, लेकिन अगर आप कैटेगरी 5 में आते हैं और अगर, अगर आपने कैटेगरी 1 सेलेक्ट कर लिया है तो आपका admission नहीं हो पाएगा। ऐसा क्यों? इसके पीछे एक लॉजिक है। दोस्तों, कैटेगरी 5 में अगर आते हैं तो आप मतलब कि सरकारी नौकरी वाले नहीं हैं, और अगर आपने कैटेगरी 1 सेलेक्ट कर दिया है और अगर आपके बच्चे का कैटेगरी 1 में सिलेक्शन हुआ है तो अब आपको सर्विस सर्टिफिकेट और पिछले 7 सालों में कितने नंबर ऑफ ट्रांसफ़र हुए हैं इसका प्रमाण पत्र देना होता है। तो ये प्रमाण पत्र सिर्फ उन्हीं लोग का बनता है जो गवर्नमेंट जॉब में हैं, जो सरकारी नौकरी में हैं। तो दोस्तों, अगर आप कैटेगरी 5 में हैं और अगर आपने कैटेगरी 1, 2, 3, 4, क्योंकि कैटेगरी 1, 2, 3, 4 इन चारों कैटेगरी में सरकारी नौकरी वाले होते हैं, 1, 2 में केंद्र सरकार वाले और 2, 3 में, अ, स्टेट गवर्नमेंट वाले। तो दोस्तों, अगर आप कैटेगरी 5 में हैं तो आपका सर्विस सर्टिफिकेट बन ही नहीं सकता, वो क्योंकि आप जो सरकारी कर्मचारी हैं उनके ऑफिस के द्वारा बना कर दिया जाता है, तो अब आपका admission नहीं हो पाएगा। अब दूसरी कंडीशन ये बनती है कि आप कैटेगरी 1 के हैं या आप कैटेगरी 2 के हैं, 3 के हैं या 4 के हैं, लेकिन आपने कैटेगरी दूसरी चूज़ कर ली है। मान के चलिए आप कैटेगरी 1 के हैं और आपने कैटेगरी 5 चूज़ कर लिया है, तो आपने एक बहुत बड़ा मौका खो खो दिया, क्योंकि कैटेगरी 1 में admission के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। अब आपकी कैटेगरी 5 में जो लॉटरी निकलेगी उसमें waiting list आएगी। अब आप कितना भी कह लें kendriya vidyalaya से, kendriya vidyalaya sangathan से कि हम कैटेगरी 1 के हैं, लेकिन आपने फॉर्म भरते टाइम कैटेगरी 5 चूज़ कर लिया है, तो इसका मतलब कि आपने ध्यान नहीं दिया, आपने चूज़ कर लिया। और वहाँ पर गाइडलाइंस में यह साफ साफ लिखा है कि सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी चूज़ करते समय आपको इस बात का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है। तो दोस्तों, ऐसे में आप एलिजिबल थे, आपके बच्चे का admission हो जाता, लेकिन आपकी सिर्फ एक गलती की वजह से कि आपने सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी गलत चूज़ कर लिया, इसकी वजह से आपका कैटेगरी 1 से अगर आप चूज़ किए होते तो हो सकता था कि आपके बच्चे का नंबर आ जाता, आपके बच्चे का सिलेक्शन लिस्ट में नाम आ जाता। चूँकि आपने यहाँ पर कैटेगरी 5 सेलेक्ट कर लिया इसलिए आपके बच्चे का नाम नहीं आ पाया। तो दोस्तों, इसी तरीके से मान लीजिए, अ, किसी ने, अब मान लीजिए कोई कैटेगरी 5 से है, ठीक, कैटेगरी 5 से है, उसकी जो एक्चुअल कैटेगरी है कैटेगरी 5 है। अब उन्होंने क्या किया कि उन्होंने कैटेगरी 1 चूज़ कर लिया। ये एक कंडीशंस बनती हैं, मान के चलते हैं कि उन्होंने कैटेगरी 1 चूज़ कर लिया। अब अगर वो कैटेगरी 1 चूज़ करेंगे, मान के चलते हैं उनके बच्चे का कैटेगरी 1 में नाम आ भी गया, तो अब admission के लिए उनको कैटेगरी 1 का सर्टिफिकेट देना होगा, यानी कि उनको सर्विस सर्टिफिकेट देना होगा, उनको पिछले 7 साल में उतने उनके कितने नंबर ऑफ ट्रांसफ़र हुए वो देना होगा, जो कि इम्पॉसिबल है। अगर भाई अगर आप सरकारी नौकरी में हैं ही नहीं तो आप कैसे दे देंगे? तो उनके लिए बेटर ये रहता कि वो सर्विस कैटेगरी 1 ना चुन के सर्विस कैटेगरी अगर 5 चुनते तो उनके चांसेस थोड़ा से ज़्यादा थे, क्योंकि उनका जो एप्लीकेशन था फिर वो आरटी कैटेगरी में चला जाता अगर वो आरटी के हिसाब से एलिजिबल होते तो। अब आरटी के हिसाब से कौन एलिजिबल होता है? जो डिसएडवांटेज कैटेगरी में आता है, और अगर आपके घर से जो स्कूल की दूरी है वो 5 किलोमीटर शहरी क्षेत्र के लिए और 7 किलोमीटर की रेंज में गांव के क्षेत्र में है तो 8 किलोमीटर के रेंज में गांव के क्षेत्र में हो तो, तो अगर ये क्राइटेरिया आप पूरा करते तो हो सकता था कि आपके बच्चे का जो admission है वो आरटी में हो जाता।
तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो हमें बात करनी थी आपसे। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपसे बात कर रहा हूँ। ये कोई ऐसी वीडियो नहीं है जिसमें मैं आपको कोई इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, सिर्फ कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। क्योंकि दोस्तों ये आप आप हमारे एक परिवार हैं और ThreeLittleTutor में जितने भी सब्सक्राइबर हैं या फिर जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है लेकिन रेगुलरली हमारे वीडियोस को देखते हैं, वो भी हमारे एक मेंबर ही हैं। तो दोस्तों इस परिवार के हिस्सा हैं, उनके बच्चे भी हमारे ही बच्चे हैं। तो दोस्तों हम नहीं चाहते कि किसी बच्चे का लॉस हो। तो दोस्तों इस तरह की गलतियां प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि ना करें। वीडियोस को पूरा देखें। जैसे कि मैंने बताया कि ये, ये एंटरटेनिंग वीडियोस नहीं होते हैं, ये इन्फॉर्मेशनल वीडियोस होते हैं। शुरू में देखने पे आपको लग सकता है कि इसको देखना बेकार है, इसमें कोई ज़रूरी हम हमसे संबंधित कोई ज़रूरी जानकारी नहीं है, लेकिन हो सकता है कि कुछ देर बाद आपसे रिलेटेड कोई ही जानकारी हो, आपके admission से रिलेटेड, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो। जैसे कि हम अपने हर वीडियोज़ में आपसे ये कहते भी हैं कि दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा, हो सकता है अगर आप कोई कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट मिस कर देंगे अगर आप स्किप करते हैं तो। तो दोस्तों इस तरीके से अब बात करते हैं, कंडीशन ये भी बनती है कि मान लीजिए किसी की कास्ट कैटेगरी थोड़ा सा अलग हो गई, मान लीजिए कोई ओबीसी है, उन्होंने एससी में फॉर्म भर दिया, तो अब इस, इस केस में क्या क्या हो सकता है? इस केस में दोस्तों ये हो सकता है कि जो OBC non creamy layer, SC, ST और ईडब्ल्यूएस वगैरह और बीपीएल कैटेगरी वाले, ये सब डिसएडवांटेज कैटेगरी में आते हैं आरटी के तहत, ठीक। तो मान के चलिए अगर आपका एससी कैटेगरी है और आपने ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर का टिक कर दिया है कास्ट कैटेगरी में, तो इसमें थोड़ा सा पॉसिबिलिटी बन सकती है मेरे हिसाब से। वैसे अब kendriya vidyalaya की गाइडलाइंस के हिसाब से है या नहीं, लेकिन आप एक कोशिश कर सकते हैं, आप एक प्रयास कर सकते हैं कि मान लीजिए आप अगर एससी हैं और आपका ओबीसी सेलेक्ट हो गया तो आप उनसे जाकर kendriya vidyalaya में ये बात कर सकते हैं कि सर हम डिसएडवांटेज कैटेगरी में ही आते हैं, हमसे गलती से या फिर साइबर कैफ़े की गलती की वजह से इन्होंने एससी की जगह ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर सेलेक्ट कर दिया है। अगर आपका आरटीई के तहत नाम आ गया है तो थोड़ी सी पॉसिबिलिटी रहती है, क्योंकि आरटीई में सभी एक समान माने जाते हैं, चाहे आप एससी हों, ओबीसी हों, एसटी हों, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, सॉरी, इसको आप ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर समझिएगा जहाँ पर भी मैं ओबीसी वर्ड यूज़ कर रहा हूँ। तो दोस्तों वहाँ पर आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं उनसे कि सर आप देख लीजिए क्या कोई admission के गुंजाइश है, अगर है तो वो बताएंगे, नहीं है तो वो आपको साफ मना कर देंगे, लेकिन आपको प्रयास ज़रूर करना चाहिए। तो इसी तरीके से दोस्तों ये सब कुछ बात बातें थी जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। तो कुल मिला के अगर इस वीडियो के कंक्लूज़न पे पहुँचें, इस वीडियो के परिणाम पे आएँ, तो बात यह है कि दोस्तों देखिए ये जो हम वीडियो पोस्ट करते हैं अपने ThreeLittleTutor चैनल पर, ये एजुकेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ये बच्चों के admission के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ये इंफॉर्मेशनल वीडियोज़ हैं, ये कोई इंटरटेनिंग वीडियोज़ नहीं हैं। तो इस वीडियो इन वीडियोज़ में आपको इन्फॉर्मेशन दी जाती है, तो वीडियो के बीच में भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो सकती है, वीडियो के लास्ट में भी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो सकती है, वीडियो के शुरुआत में ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो सकती है। और हो सकता है कि किसी के लिए वो वीडियो, पूरी वीडियो इंपॉर्टेंट हो, जैसे कि बहुत से कमेंट पॉजिटिव आते हैं हमारे चैनल पर, लोग थैंक यू बोलते हैं, कहते हैं कि सर हाँ ये वीडियो की हमें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत थी, आपने ये वीडियो बनाकर बहुत अच्छा किया, इसी तरह के वीडियो डालते रहा करिए। तो दोस्तों ऐसी बात नहीं है, तो बस ज़रूरी ये है कि दोस्तों, क्योंकि थोड़ा सा टाइम तो आप निकाल सकते हैं, आपके बच्चे के फ्यूचर का सवाल है, हम लोग इतनी मेहनत करते हैं तो थोड़ी सी आप मेहनत करें सिर्फ वीडियो देखने में, वीडियो को पूरा देखें, जितनी भी वीडियोस हम डालते हैं वो सब इम्पॉर्टेंट ही होती हैं। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियोस को पूरा देखें। अब मान के चलते हैं कि कुछ बच्चों का एडमिशन नहीं हो पाया या फिर नहीं हो पा रहा है, तो उनके पेरेंट्स को निराश होने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों अगर आपके बच्चे की एज आप कैलकुलेट कर लीजिए, अगले साल जिस टाइम पर kendriya vidyalaya के फॉर्म निकलते हैं class 1 में एडमिशन के लिए, उस टाइम के हिसाब से अगर आपके बच्चे की एज 5 से 7 साल के बीच में रहती है तो आप अगले साल भी अपने बच्चे का फॉर्म kendriya vidyalaya के लिए भर सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस बार आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि जितनी भी वीडियोस आएँ जो आपको लगे कि आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं, उन वीडियोस को तो आप पूरा देखिए। आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, क्योंकि दोस्तों हर वीडियो में कुछ ना कुछ इम्पोर्टेंट जानकारी होती है, हर वीडियो में कुछ ना कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ें होती हैं जो एडमिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। अब जिनसे सर्विस प्रायोरिटी भरने में गलती हुई है, I am sure कि उन्होंने ये नहीं देखा कि वहाँ पर kendriya vidyalaya का जो वेबसाइट है जहाँ से आप अपने बच्चे का फॉर्म भर रहे थे, वहाँ पर एक ऑप्शन था कि अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कि आपकी सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी क्या है, तो वहाँ पर आप अपने सर्विस के बारे में सिलेक्ट करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली वो आपको कैटेगरी बता देगा। हालांकि वहाँ पर kendriya vidyalaya sangathan ने एक नोट लिखा था कि ये उतना एक्यूरेट नहीं है, अगर आपको फर्दर कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप इसके रिगार्डिंग kendriya vidyalaya sangathan से संपर्क कर सकते हैं। उन्होंने यहाँ तक का ऑप्शन दिया था, लेकिन फिर भी आपसे सर्विस प्रायोरिटी कैटेगरी पता नहीं कैसे गलत हो गई। तो कोई बात नहीं, गलतियाँ सबसे होती हैं दोस्तों, लेकिन नेक्स्ट टाइम पर आप इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपसे गलती होने की जो गुंजाइश रहे वो थोड़ा कम रहे। दोस्तों आप हमारी वीडियोस का हेल्प ले सकते हैं, हमारी वीडियोस में आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप दूसरे चैनल की भी वीडियोस की हेल्प ले सकते हैं। और दोस्तों जान मेन मोटिव ये है कि आपके बच्चे का एडमिशन होना चाहिए, सक्सेसफुली होना चाहिए, सभी एलिजिबिलिटी होते हुए भी ऐसा ना हो कि आपके बच्चे का एडमिशन ना हो पाए। तो दोस्तों इस बात का पूरा ध्यान रखिएगा, आप भी हम भी इस बात का पूरा ध्यान रखेंगे, आपको टाइम टू टाइम जानकारी देते रहेंगे, ये हमारा आपसे वादा है। और दोस्तों इस परिवार में जुड़े रहिएगा, ThreeLittleTutor परिवार आपको टाइम टू टाइम एडमिशन से रिलेटेड जानकारी देता रहेगा। kendriya vidyalaya Admission के बारे में और भी जितने भी नई नई अपॉर्चुनिटीज़ हैं एडमिशन से रिलेटेड, उनके बारे में भी आपको हम जानकारी देते रहेंगे। तो दोस्तों चलिए अब इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। इस वीडियो के माध्यम से हमें आपसे थोड़ा सा बात करना था। तो दोस्तों आई होप दैट कि मैं अपनी बात आपको समझा पाया हूँगा। और दोस्तों इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, आप क्या सोचते हैं, इस पर हमें आप जो है कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा कि इस वीडियो को देखने के बाद आपने क्या सोचा और आपके मन में क्या आता है, और आप अपने कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइएगा। तो अगर हमारे अंदर कुछ कमी होगी तो आप वो भी बताइएगा, हम उसको भी इम्प्रूव करेंगे। आगे हम और क्वालिटी लाने की कोशिश करेंगे कि हमारी वीडियोस में और भी ज़्यादा क्वालिटीज़ हो। अगर ऐसा है कि हमारी वीडियोस में क्वालिटी नहीं है तो आप हमें ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं अब अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, बाय बाय, टेक केयर।